Mishka की नई चाल, दीपिका और Chirag की जिंदगी में तूफान। हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप सभी का instafeed में स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनाली चौहान और आज मैं आपसे बात करने वाली हूं starplus पर टेलीकास्ट होने वाला आप सभी का favourite most popular serial dil ko tumse pyaar hua episode के आने वाली कहानी के बारे में। इस एपिसोड के आने वाली कहानी में आपको देखने को मिलेगा हाई वोल्टेज ड्रामा। साथ ही एपिसोड की आगे की कहानी की बात करें तो आपको देखने को मिलेगा कि Mishka जो है एक नया खेल खेलते हुए दिखाई देने वाली है। आपको पता ही होगा कि डॉक्टर ने किया था खुलासा कि जो Chirag है वो पिता बन सकता है और उसके बाद टेस्ट कराने के लिए कहा था और कहा था कि अगले दिन आकर तुम अपनी रिपोर्ट ले जाना। उससे पहले ही आ जाती है Mishka और जब डॉक्टर ये बात कह रहे थे तो उस समय भी Mishka ने पूरी बात सुन ली थी और जिसके चलते उसके दिमाग में उसी समय ये आ गया था कि मुझे किसी भी तरह से Chirag की जो रिपोर्ट आएगी वो चेंज करनी है और वो ऐसा कर भी लेती है। लेकिन क्या करेगी रिपोर्ट में चेंजेस, इस बात का खुलासा शो के मेकर्स आने वाले एपिसोड की कहानी में करेंगे। खैर दूसरी तरफ बात करें Chirag और दीपिका की, जब रूम में होते हैं Chirag और दीपिका तो जो दीपिका है वो बताती है कि मैं सिद्धार्थ से मिली हूँ और इस बात पर गुस्सा आ जाता है Chirag को और वो ये भी कहती है कि सिद्धार्थ ने मुझे कुछ बातें बताई है लेकिन मैं आपको नहीं बता सकती क्योंकि उन्होंने मना किया है और ये बातें उन्होंने किसी और को भी नहीं बताई है। तो इतनी सी बात पर आ जाता है Chirag को गुस्सा और जो दीपिका है उसका जो, अ, फेस होता है वो दूसरी तरफ होता है और पीछे से चुपचाप गुस्से में चला जाता है Chirag कमरे से बाहर। और उसी समय जो दीपिका है बता रही होती है कि सिद्धार्थ जो है उसकी बहन थी, उसके जैसी मैं लगती हूँ, इसीलिए वो मुझसे सारी बातें शेयर करता है। लेकिन जो Chirag है वो तो उस समय चला जाता है, लेकिन वो तो गलत समझ रहा है कि सिद्धार्थ किसी और इंटेंशन से है दीपिका के साथ। तो इस बात का खुलासा एपिसोड के आगे की कहानी में होगा कि Chirag जो है उसे सच का नहीं पता है, जिसके चलते वो डाउट कर रहा है दीपिका पर। तो ये सब एपिसोड की आगे की कहानी है। साथ ही सीरियल की आगे की कहानी को लेकर आपकी क्या राय है दोस्तों, आप अपनी राय हमें कमेंट के जरिए इजीली बता सकते हैं। साथ ही शो के मेकर्स इस एपिसोड की आगे की कहानी में नए ट्विस्ट लेकर आने वाले हैं। सीरियल की सारी अपडेट जानने के लिए देखते रहे हमारा चैनल instafeed. धन्यवाद।